हेलो doston, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल math pathshala पर। मैं अंकित वर्मा doston आज आपको सिखाऊंगा ऊंचाई और दूरी के बारे में। doston इस video को ध्यान से देखना, 10th class का चैप्टर है, तो चलो शुरू करते हैं। doston यहाँ पर ऊंचाई और दूरी, ऊंचाई का मतलब तो आपको पता ही है और दूरी का मतलब आपको पता है। ऊंचाई किसे कहेंगे? जैसे कोई मीनार है, ठीक है, ये मीनार है और ये खड़ी हुई है, तो इसकी जो इस प्रकार से जो लंबाई रहेगी ये उसकी ऊंचाई हो जाएगी, ठीक है। अब यहाँ से दूरी किस प्रकार से कहेंगे दूरी को, जैसे ए बिंदु से बी बिंदु तक कोई वस्तु चलकर गई तो जो दूरी उसने तय की, ठीक है, जो दूरी उसने तय की वही उसकी दूरी कहलाएगी। मतलब यहाँ से यहाँ तक जो मापन क्रिया चलेगी वही उसकी दूरी हो जाएगी। अब doston ऊंचाई और दूरी में कैसे प्रश्न पूछे जाते हैं उसका पहले basic से अपन जान लेते हैं। तो पहला है, इसमें एक बात और ध्यान रखना doston, जो आपके जो चैप्टर हैं एक समकोण त्रिभुज पर आधारित हैं, ठीक है। तो जब भी क्वेश्चन आए तो एक समकोण त्रिभुज का निर्माण कर लेना और उसके बाद फिर जो दे रखा है उसको वहाँ पर लिख लेना। अब यहाँ पर देखो दृष्टि रेखा, दृष्टि रेखा के बारे में जान लेते हैं। दृष्टि रेखा क्या होती है? जैसे कोई वस्तु यहाँ पर रखी हुई है, मतलब ये एक बॉल है, खेलने की बॉल है, फुटबॉल, और यहाँ पर कोई व्यक्ति देख रहा है इस बॉल को, ठीक है ना, इस बॉल को देख रहा है, ये आग छिपी हुई है तो इस बॉल को देख रहा है। तो जो देखने की जो ये दृष्टि हुई, देखने की मतलब वो इस प्रकार से इसको देख रहा है, देख रहा है, तो ये क्या हो जाएगी, इसकी दृष्टि रेखा हो जाएगी, ठीक है। इसको बोलते हैं दृष्टि, मतलब यहाँ से देखेगा, इस बॉल को देखेगा तो ये क्या हो जाएगी, इसकी दृष्टि रेखा हो जाएगी। और doston इसको बोलते हैं, मतलब ये समतल में खड़ा हुआ है, इधर व्यक्ति समतल में खड़ा हुआ है और इस वस्तु को देख रहा है, तो यहाँ पर क्षैतिज हो जाएगा। क्षैतिज का मतलब समतल में, ठीक है ना, समतल में खड़ा हुआ है वो नीचे की ओर और यहाँ से देख रहा है इसको। तो ये तो हो गई doston दृष्टि रेखा। और एक होता है doston उन्नयन कोण। उन्नयन कोण किस प्रकार से बनाएंगे, ये तो दृष्टि रेखा हो जाएगी, ठीक है ना। अब यहाँ पर कोई वस्तु है, एक बॉल है और यहाँ पर कोई व्यक्ति खड़ा हुआ है, ठीक है, ये कोई व्यक्ति खड़ा हुआ है। अब यहाँ से इस व्यक्ति को यह दूसरा व्यक्ति इस व्यक्ति को देख रहा है, तो देख रहा है इधर, इधर देख रहा है मतलब एकदम सीधा देख रहा है। अब उसने सीधा देखते हुए उस बॉल के ऊपर ऊपर देखा तो उसकी आंख किधर गई, ऊपर की ओर गई। तो इधर तो देख रहा है, क्षितिज में खड़ा है, ठीक है, क्षितिज में खड़ा हुआ है और ऊपर की ओर देख रहा है। पहले इधर देख रहा था, अब आंख को थोड़ा तिरछा किया, ऊपर किया तो ऊपर देखने लगा। तो ऊपर देखा तो इस बॉल की ओर देखा, तो यहाँ से जो कोण बना दोस्तों, इसी को बोलते हैं उन्नयन कोण। क्या बोलेंगे इसको? उन्नयन कोण, ठीक है। अब एक और होता है दोस्तों अवनमन कोण। अवनमन कोण क्या होता है? जैसे कोई व्यक्ति यहाँ पर खड़ा हुआ है, यहाँ ऊपर, ये उसकी आंख है व्यक्ति की, और इधर कोई वस्तु यहाँ पर रखी हुई है, वो इधर देख रहा है। पहले तो किधर देख रहा है, मतलब जैसे बिल्डिंग पर खड़ा हुआ है ऊपर, और ऊपर देख रहा है, सीधा देख रहा है, लेकिन उसे नीचे कोई वस्तु दिखाई दी तो उसने नीचे की ओर झुका, ऐसे देख रहा है, फिर नीचे आँख की तो नीचे देखने लगा। तो जो कोण बनेगा, नीचे की ओर आँख जाएगी, जो कोण बनेगा उसे बोलते हैं दोस्तों अवनमन कोण। क्या बोलते हैं? अवनमन कोण। दोस्तों अवनमन कोण को उन्नयन कोण भी कह सकते हैं। किस प्रकार से कहेंगे? इसको आगे बढ़ा दो, ठीक है, आगे बढ़ाया और इसको भी आगे बढ़ा दो। अब आपको पता है ये इस प्रकार से हैं, हैं। अब यहाँ से ये रेखा डाल दो, इसको थोड़ा आगे बढ़ा दो, इसको भी थोड़ा आगे बढ़ा दो। तो आपको पता है एकांतर कोण बराबर होते हैं, तो मतलब ये वाला कोण और ये वाला कोण क्या होगा, बराबर होगा, ठीक है। तो उन्नयन कोण और अवनमन कोण, इधर जो अवनमन कोण रहेगा वो उन्नयन कोण भी रहेगा, ठीक है ना। तो इस प्रकार से इसके बारे में जानकारी थी, मामूली सी जानकारी थी। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।